ग्यारा दिन सिर्फ एक चमच दूद में मिला कर खालो, सो साल तक सुगर रोग, कोलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मोटापा, कमजोर आँखें, एनिंद्रा और ये दिल की बिमारियां आपको कभी नहीं होंगे, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस व्रिव में हम आपको कैसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, दोस्तों यदि आप इस चमतकारी नुस्खे का सिर्फ लगातार 11 दिन तक सेवन कर लेते हैं, वैसे आपको सेवन तो उसका लगातार एक महीने तक करना है, लेकिन 11 दिन से ही आपको अपने सरीर में चमतकारी बदलाओ मह हो जाएगा ऐसा चमतकारी नुस्खा है और ऐसे हैं इस चमतकारी नुस्खे के फाइदे दोस्तो आज की इस वीडियो की जो मुखे समगरी है वो है दोस्तो अलसी और दोस्तो अलसी के फाइदे को नहीं जानता अलसी ओमेगा थ्री फैट्टी एसिड से भरपूर है दोस्तो जो आपके स्रीर के हर परकार के दर्द को हर परकार के रोग को दूर करने की शम्ता रखती है और आपके स्रीर को बिलकुल निरोगी बनाने की सम्ता रखती है आपको हर अत्रह की बीमारी से बचाने की सम्ता रखती है दोस्तो अलसी का सेवन यदि आप हर रोज करेंगे तब आपको इसके चमतकारी result दिखाई देंगे तो चलिए पहले आपको बताते हैं इस RC के सेवन से होने वाले फाइदों के बारे में दोस्तों आप हर रोज इस नुस्खे का लगातार सेवन कीजे और दोस्तों इससे आपको चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे जो डायवटीज की विमारी के कान हमारे सरीर में कमजोरी आ जाती है वो कमजोरी आपकी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी दोस्तों इस या आपको बैड कोलोस्तोल की समस्या है तो दोस्तों ये इनी सभी समस्याओं का इलाज है दोस्तों ये आपके सरी से बैड कोलोस्तोल को सही करने का काम तरी ये आपके सरी में अच्छे कोलोस्तोल की मातरा को बढाएगी बैड कोलोस्तोल की मातरा को कम करेगी जिससे की ना इस ब्लोकेज और हाडटे एक से हमेज़ा के लिए बचे रहेंगे। दोस्तो ये नुस्का आपके स्रीर में खून की कमे का इलाज करता है। आपके पाचन को मजबूत करता है जिसी कि आपको कभी कबज गैस और एसीटीटी की समस्यार नहीं होती। और दोस्तों ये कबज गैस और एस्डिटी हमारे सरीर की 72 रहें की बीमारियों का कान बनती है यनि आपको इन 72 रहें की बीमारियों से बचा करकता है दोस्तों आपके मुटापे को कम करने का काम करता है जिससे कि आपको इस मुटापिक एकान जो हमारे सरीर बीमारियों का खर बन जाता है उससे आप हमेशा बच रहते हैं इतना चमतकारी है इस नुस्खे का सेवन दोस्तो यदि आपकी आँखों के रोसनी कंचोर है और आप अपनी आँखों के रोसनी को बढ़ाना चाहते हैं दोस्तो तब भी आप इस नुस्खे का सेवन कीजिए या आपको एनिंद्रा की बीमारी है और आप एनिंद्रा की बीमारी से छुटकारा पाना चाहते हैं ताकि आपको प्रॉफर निंदाए और आपका स्रीर बीमारियों का घर बने से बचाए। या आपके स्रीर की हड़ियां कमजोड हैं या आपको जोड़ों या घुटने के दर्ग के समझे हैं। दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए वर्दान है। दोस्तो इस नुस्खे को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं मिलाकर उपर से मिसरी ڈालकर उस दूद का हरो सेवन किजिए बिना च्छाने और दोस्तो यदि आप ऐसा सेवन करेंगे इस तरीके से सेवन करेंगे तब आपका पूरा सरेर निरोगी बन जाएगा और आपको इस अलसी के खाने के पूरे फाइदे मिलेंगे दोस्तो अल्सी के फाइदे तो बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन ये नहीं जानते कि अल्सी को सही तरीके से कैसे खाया जाए जिससे कि आपको पूरा फाइदन ले और इस जदि आप अल्सी का सेवन इस तरीके से करेंगे तब आपको इससे पूरे फाइदे मिलेंगे और आपका पूरा सरेर बिलकुल निरोगी बन जाएगा तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सबी आने वली वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवादोस्तो